नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज की इस वीडियो में मैं आपको आज 5 जुलाई 2023 की हिमाचल प्रदेश की शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करते हैं शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरें। तो देख सकते हैं शाम की पहली ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है। हिमाचल रेन अलर्ट, हरोली में बारिश ने बरपाया कहर, गाड़ी बही चालक ने छलांग लगाकर बचाई जान। तस्वीरें आप देख सकते हैं। मौसम विभाग ने हिमाचल में आज से 8 जुलाई तक येलो अलर्ट जारी किया है। इस दौरान कई क्षेत्रों में गर्जना के साथ भारी बारिश होने के आसार है। हिमाचल प्रदेश के ऊना जिले में बुधवार सुबह हुई बारिश बारिश के बाद स्वां नदी के साथ लगती सभी खड्डे उफान पर है। खड्डों में एकाएक जलस्तर बढ़ गया। गांव में लोगों के घरों में बारिश का पानी जा घुसा, सड़कें लबालब हो गई। हरोली थाने के साथ लगती खड्ड में एक स्कॉर्पियो गाड़ी पानी के तेज बहाव की चपेट में आ गई। गाड़ी काफ़ी दूर तक बहती चली गई। गनीमत रही कि कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। गाड़ी के चालक ने छलांग लगाकर अपनी जान बचाई। कुल्लू न्यूज़ 16,580 फीट ऊंचे शिंकुला दर्रे के लिए बस सेवा शुरू, बर्फ के फाये गिरते देख झूम उठे सैलानी। तस्वीरें आप देख सकते हैं। हिमाचल प्रदेश पर्यटन विकास निगम ने बुधवार से 16,580 फीट ऊंचे शिंकुला दर्रे के लिए लग्जरी बस सेवा शुरू कर दी है। इस दौरान बस में सवार यात्रियों ने बर्फ से लकतक वादियां निहारी। खराब मौसम के बीच हिमाचल प्रदेश पर्यटन विकास ने बुधवार से 16,580 फीट ऊंचे शिंकुला दर्रे के लिए लग्जरी बस सेवा शुरू कर दी है। सीएम सुखविंदर सुक्खू जल्द होगा मंत्रिमंडल विस्तार, बिलासपुर और कांगड़ा जिले को मिलेगी तरजीह। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने कहा कि जल्द मंत्रिमंडल विस्तार होगा, तीन पदों को भरने की तैयारी कर ली गई है। विस्तार में कांगड़ा और बिलासपुर से नए मंत्री बनेंगे। कांगड़ा एयरपोर्ट, अगर कांगड़ा एयरपोर्ट कहीं और शिफ्ट किया गया तो पंद्रह साल तक खिंच जाएगा प्रोजेक्ट। एक्सपर्ट कमेटी ने निष्कर्ष निकाला है कि अगर एयरपोर्ट का निर्माण कहीं और नए सिरे से किया जाता है तो इस पर खर्च भी बहुत आएगा। कई विभागों से एनओसी लेने और अन्य औपचारिकताओं को पूरा करने के चलते यह प्रोजेक्ट पंद्रह से बीस साल तक खिंच जाएगा। सीएम सुक्खू बोले, शानन प्रोजेक्ट हिमाचल को सौंपे सौंप बड़े भाई का फर्ज निभाए पंजाब। सीएम सुक्खू ने कहा कि वाटर सेस का पंजाब और हरियाणा के विरोध नहीं करना चाहिए, क्योंकि हिमाचल सरकार की ओर से पंजाब और हरियाणा में आ रहे पानी पर सेस नहीं लगाया गया है। बागवानी, बांग्लादेश नेपाल चखेगा सिरमौर के आम का स्वाद, 600 टन होगा निर्यात। रॉयल फ्रूट कंपनी के प्रबंधक मोहम्मद दिलशाद और गुलशाद ने बताया कि बांग्लादेश को पहली बार 100 टन और नेपाल को 500 टन आम भेजा जाएगा।
हिमाचल मक्की का प्रमाणित बीज निकला खराब, मामले में सीएम कार्यालय ने बिठाई जाँच। हिमाचल प्रदेश के जिला सोलन के अर्की में किसानों को बीचा बेचा गया मक्की का प्रमाणित बीज खराब निकला। 35 किसानों ने इस बीज की बिजाई की थी, लेकिन बीज उगा ही नहीं। कृषकों ने इस बीज के प्रमाणीकरण पर सवाल उठाए हैं और मुआवजे की मांग की है। वहीं मामला सामने आने पर मुख्यमंत्री कार्यालय ने इसकी जाँच बैठा दी है। अर्की के इस क्षेत्र के किसान कृषि फसलों को उगाने के लिए पूरी तरह बारिश पर निर्भर हैं। ऊना न्यूज़, राशन डिपो में चने की दाल मिस ब्रांडेड कंडाघाट लैब से आई रिपोर्ट में हुआ खुलासा। फरवरी में बंगाणा क्षेत्र में एक राशन डिपो से चने की दाल के सैंपल लिए। विभाग इन सैंपल को जाँच के लिए सीटीएल लैब कंडाघाट भेजा। लैब से आई रिपोर्ट में दाल के पैकेट पर एक्सपायरी डेट न लिखे होने का हवाला देकर मिस ब्रांडेड बताया गया है। मंडी न्यूज़, सुरक्षा के चलते पुंडा पंडोह डैम के पास नहीं बनेगा फोर लेन अलाइनमेंट बदली। एनएचएआई ने नई डीपीआर बनाने का कार्य शुरू कर दिया है। डीपीआर में अब 300 मीटर वाली टनल 900 मीटर की बनाने की योजना है। अब कैंची मोड़ से करीब 500 मीटर पहले टनल के मुहाने होंगे। केलांग आठ माह बाद कुल्लू से काजा बस सेवा बहाल, पंद्रह हजार फीट ऊँचे कुंजम दर्रा से होकर जाएगी। कुल्लू से बस सुबह साढ़े चार बजे रवाना होगी, जबकि काजा से कुल्लू के लिए बस सुबह पाँच बजे चलेगी। एचआरटीसी के परिचालक विक्रम ने कहा कि पहले दिन चालीस सवारियों ने सफर किया है। चंडीगढ़ मनाली एनएच पर बबले बबेली के पास भिड़ी दो गाड़ियाँ, गुजरात की अट्ठाईस वर्षीय महिला की मौत। तस्वीरें आप देख सकते हैं। मनाली चंडीगढ़ नेशनल हाईवे पर दो वाहनों की आपसी भिड़ंत में एक महिला की मौत हो गई। जानकारी के अनुसार बुधवार सुबह करीब पौने ग्यारह बजे सुबह थाना कुल्लू के अंतर्गत आईटीबीपी कैंप बबेली के पास एक पिकअप तथा एक कार की आपस में टक्कर हो गई। प्रदेश के दूरदराज क्षेत्रों में खोले जाएँगे एक हजार लोकमित्र केंद्र, युवाओं को घर द्वार मिलेगा रोजगार। प्रदेश सरकार सूचना प्रौद्योगिकी का अधिकतम उपयोग सुनिश्चित कर लोगों को सुलभ सेवाएँ उपलब्ध करवाने के उद्देश्य से वर्तमान वित्त वर्ष के दौरान दूर दराज के क्षेत्रों में एक हजार लोकमित्र केंद्र खोलने पर विचार कर रही है। इस पहल से राज्य के ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले युवाओं के लिए उनके घर द्वार के निकट रोजगार के अवसर उपलब्ध होंगे। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने कहा कि सरकार इन केंद्रों के माध्यम से ग्रामीण क्षेत्रों में बेहतर इंटरनेट सुविधा उपलब्ध करवाने के लिए प्रयासरत है। खिलौने की तरह खड्ड में बह गई गाड़ी, हरोली में मूसलाधार बारिश ने मचाई तबाही। तस्वीरें आप देख सकते हैं। मूसलाधार बारिश से पानी में डूब गया घर, लाखों का नुकसान, फूट फूट कर रोया पीड़ित परिवार। बुधवार सुबह ऊना में हुई मूसलाधार बारिश पंजोइया गाँव के बेअंत सिंह ने परिवार पर कहर बनकर बरसी। भारी बारिश से बेअंत सिंह का घर करीब पाँच फुट पानी में डूब गया और तीन क्विंटल गेहूँ, कूलर सहित घर का सामान खराब हो गया। तेरह दिन बाद जंगल से मिला अस्सी वर्षीय लापता महिला का शव। मंडी जिला के सुंदरनगर उपमंडल के तलेली में पेश आया मामला। बीस जून से गायब थी महिला, गली सड़ी अवस्था में मिली लाश।
किलो के हिसाब से ही बिकेगा सेब, जीपीएस लगे ट्रकों में ही होगी सेब ढुलाई, बागवानी मंत्री। हिमाचल प्रदेश में सेब सीजन शुरू हो गया है, लेकिन अभी सेब सीजन का शुरुआती दौर है। ऐसे में सरकार ने बागवानों का सेब मंडियों तक मंडियों तक सुरक्षित पहुँचते व उचित दाम मिले, इसको लेकर तैयारियाँ कर ली हैं। चिंतपूर्णी में बारिश में खोखे ढहे, साथ बने होटल को खतरा। तस्वीरें आप देख सकते हैं। चिंतपूर्णी में बुधवार को हुई जोरदार बारिश से होटल अमृत के साथ बने दो खोखे भी ढह गए। हालाँकि पिछले कल ही ये खोखे गिरने की कगार पर थे। इन दुकानों के अंदर का सामान निकालकर दुकानों को पूरी तरह से खाली कर दिया था। शिमला में रोड सेफ्टी को लेकर दो दिवसीय कार्यशाला वर्ल्ड बैंक द्वारा आयोजित की जा रही कार्यशाला दो दिन तक पुलिस जवानों को दी जाएगी रोड सेफ्टी से संबंधित ट्रेनिंग और जानकारी। तो दोस्तों, ये थी हिमाचल प्रदेश की शाम पाँच बजे की सभी टॉप टेन ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।